नमस्कार, मैं आर एस रोहिला आज आपको बताऊंगा कि strawberry में रूट की डेवलपमेंट का क्या महत्व है और रूट की डेवलपमेंट किस तरीके से और किन किन दिनों में ही कंप्लीट हो जाती है। तो आप ये देखिए, ये strawberry का पौधा है, इसमें रूट की डेवलपमेंट ये दो महीने में ही कंप्लीट हुई है। strawberry में सारा खेल रूट का ही होता है, क्योंकि पौधा तो ऊपर बहुत बड़ा होता ही नहीं है। जितनी ज़्यादा रूट की डेवलपमेंट होगी, जड़ें जितनी ज़्यादा फैलेंगी, पौधा उतना ही मजबूत होता है, उसमें उतने ही स्ट्रॉबेरीज ज़्यादा आती हैं, क्राउन भी उतना ही मोटा होगा और ज़्यादा क्राउन भी बनेंगे। हर क्राउन कम से कम 10 से 15 फ्रूट देता है और इसमें तीन फ्लश आती हैं, जो कि पहली फ्लश नियरली अबाउट नवंबर और दिसंबर में होती है, दूसरी फ्लश दिसंबर और जनवरी के एंड तक आती है और तीसरी फ्लश फरवरी और मार्च में आती है। तो अगर रूट की डेवलपमेंट पहले दो महीने में बहुत अच्छी हो गई तो दूसरी फ्लश और तीसरी फ्लश बहुत ही मजबूत आती हैं और पौधा पहली फ्लश भी देता है। तो कई पौधे ऐसे होते हैं जो कि रूट डेवलपमेंट बहुत ही कम हुआ है और पौधे ने पहली फ्लश ही नहीं दी, शुरुआत ही दूसरी फ्लश से की है, या फिर कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनकी रूट डेवलपमेंट कम होती है, क्राउन भी बहुत मोटा नहीं हो पाता है, पौधे की ग्रोथ बहुत कम होती है और तीसरी फ्लश ही देता है, दो फ्लश उसकी चली जाती हैं। तो इस हिसाब से हम देखेंगे कि रूट की जो डेवलपमेंट होती है, ये देखिए इसमें रूट की डेवलपमेंट कितनी ज़बरदस्त हुई है। पौधा हमने सितंबर में लगाया या अक्टूबर फर्स्ट वीक में लगाया तो उसकी रूट डेवलपमेंट का टाइम सिर्फ अक्टूबर और नवंबर की 15-20 तारीख तक का ही होता है। तो इतने दिनों में रूट की डेवलपमेंट किस तरह से ज़्यादा हो, सॉयल को इतना फ्राइबल, इतना नरम बनाइए और पौधे को जो भी होता है उसकी रूट्स बिल्कुल सीधी ज़मीन के अंदर जानी चाहिए, मुड़नी नहीं चाहिए। अगर सीधी जड़ें जाएंगी तो जो भी रूट डेवलपमेंट होगी वो बहुत जल्दी फैलेगी और पूरी सॉइल के अंदर समा जाएगी। उससे जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिएंट हो सकता है पौधा उठाएगा और फ्लावरिंग के टाइम में क्राउन अच्छा खासा मोटा होगा और पौधा भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा। इसमें आपकी strawberry की यील्ड पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, कम से कम भी दुगना फ़र्क पड़ जाता है और जितनी ज़्यादा यील्ड आएगी आप उतना ही पैसा कमा सकते हैं। पहली फ्लश का बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए जो कि नवंबर से शुरू होती है। ज़्यादा से ज़्यादा पौधे आपकी पहली फ्लश ज़रूर दें तो आपकी यील्ड हर हालत में कम से कम भी जितनी पहले आई थी पौधों में तो कम से कम दुगनी यील्ड हो जाती है। हर पौधा अगर आपकी बहुत ही ज़्यादा रूट डेवलपमेंट बना चुका है तो कम से कम एक किलो यील्ड की उम्मीद आप कर सकते हैं। तो रूट की डेवलपमेंट का आप बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए। शुरू में जितने भी खाद देते हैं आप, वो फास्फोटिक, फास्फोरिक जो खाद हैं वो ज़्यादा दीजिए, जिससे कि आपकी रूट्स की डेवलपमेंट बहुत अच्छी हो और आपका पौधा बहुत अच्छा चले और आपको यील्ड भी बहुत अच्छी आए और strawberry बहुत मोटी मोटी और सुंदर होंगी। धन्यवाद।